टमाटर को कैसे स्टोर करें ताकि उसकी फ्रेशनेस, उसका अरोमा और उसके न्यूट्रिएंट्स बरकरार रहें। उसे फ्रिज में स्टोर करना चाहिए या फ्रिज के बाहर काउंटर टॉप पे स्टोर करना चाहिए। आजकल ये एक कंट्रोवर्सी का विषय बन गया है। आज की वीडियो में हम इसी के बारे में डिटेल बात करेंगे। Hello everyone, welcome to Divine Care. आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि हमें टमाटर को कैसे स्टोर करना चाहिए। टमाटर हमारी किचन में सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला, उसको हम फ्रूट कहें या वेजिटेबल कहें, सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला एक इंग्रेडिएंट है। और हम इसको अपने रूटीन में, हम चाहे दाल, सब्जी, चटनी, सलाद, सूप कुछ भी बना रहे हैं, उन सब चीज़ों में हम टमाटर को बखूबी इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक और क्वालिटी है टमाटर में कि हम इसको जब कुक कर लेते हैं, पका लेते हैं, उसके बाद भी जो इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू है वो बरकरार रहती है। टमाटर में विटामिन सी, लाइकोपीन और कई सारे मिनरल्स जैसे कि पोटेशियम बहुत अच्छी मात्रा में हैं, जो कि इसको हेल्थ वाइज भी नंबर वन इंग्रेडिएंट बना देते हैं। क्योंकि टमाटर इतना वर्सेटाइल है तो हमेशा इसको हम ज़्यादा अमाउंट में, ज़्यादा क्वांटिटी में ख़रीदते हैं और ज़्यादा अमाउंट में ख़रीदते हैं तो नेक्स्ट सवाल हमारे सामने आता है कि हम इसको कैसे स्टोर करें ताकि इसकी फ्रेशनेस बनी रहे, इसका फ्लेवर और इसका न्यूट्रिएंट्स बरकरार रहें। अब हम डिस्कस करेंगे कि हमें टमाटर को कैसे स्टोर करना है। अगर हमारे पास जो टमाटर हैं वो रॉ हैं, अभी कच्चे हैं, पूरे पके नहीं, तो उनको हमें कैसे स्टोर करना है। सबसे पहली चीज़ कि उन्हें हमें फ्रिज में नहीं रखना है। हमें उनको, उनके जो स्टेम है उसको तोड़ के और एक ट्रे में उसको रखना है उल्टा करके, जहाँ पर उसका स्टेम लगा होता है उस वाले पार्ट को नीचे की तरफ, और हमें उस उसे एक ट्रे में स्टोर कर लेना है ताकि वो जल्दी से पक जाए। अगर हमें इस पकाने वाले प्रोसेस को, राइपनिंग प्रोसेस को फास्ट करना है तो हमें इनको एक पेपर बैग में स्टोर करना चाहिए। अगर हमारे पास पके हुए टमाटर हैं तब हमें कैसे स्टोर करना है, तो जो टमाटर रेडी टू यूज़ हैं सबसे पहले हम उनको यूज़ कर लें, और जो बचे हुए टमाटर हमने फ्रिज में स्टोर किए हैं उनको भी हमें यूज़ करने से करीबन चौबीस आवर्स पहले बाहर निकाल लेना चाहिए फ्रिज से। ये इसलिए कि जब टमाटर नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर आ जाता है तो जो उसके एंजाइम्स हैं जो कि फ्रिज में रखने की वजह से डल पड़ गए थे, या उनका जो फ्लेवर था वो डल पड़ गया था, वो फ्रिज के बाहर आकर और रूम टेम्परेचर पर आकर रीएक्टिवेट हो जाएंगे और जो उसका फ्लेवर है वो भी रीबूस्ट हो जाएगा। यहाँ पर एक टिप आपको देना चाहूँगी, अगर हम इतनी देर पहले टमाटर को फ्रिज से निकालना भूल गए हैं तो हम क्या करें, हम टमाटर को निकालें, उसको स्लाइस करें या छोटा-छोटा चॉप कर लें ताकि वो जल्दी रूम टेम्परेचर पर आ जाए, क्योंकि होल फ्रूट को रूम टेम्परेचर पर आने में टाइम लगेगा और जब हम उसको स्लाइस कर देंगे या उसे चॉप कर देंगे तो वो जल्दी से रूम टेम्परेचर पर आ जाएगा। अब एक और चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि जब हम फ्रिज में स्टोर किए हुए टमाटर को यूज़ कर रहे हैं तो हम कोशिश करें कि हम इसको सूप बनाने में, सब्जी की कोई करी बना रहे हैं उसमें यूज़ करें। सैलेड के लिए हम फ्रेश टमाटर को ही यूज़ करें तो वो बेटर होगा। एक चीज़ और हमें ध्यान रखनी है कि मैक्सिमम हमें थ्री डेज़ के लिए फ्रिज में टमाटर स्टोर करना है, उससे ज़्यादा हम उसे फ्रिज में स्टोर ना करें। रिसर्चेज़ में पाया गया है कि जब हम टमाटर को फ्रिज में स्टोर करते हैं तो वो जल्दी गल जाते हैं और जो टेम्परेचर वहाँ का डाउन होता है उसकी वजह से जो टमाटर का फ्लेवर है, उसकी एक जो खुशबू है और जो उसके न्यूट्रिएंट्स हैं, विटामिन्स और मिनरल्स हैं, और फ्रिज की ठंडक की वजह से जो इसका एक अरोमा और एक फ्लेवर है वो भी कम हो जाता है। अगर हमारे पास बहुत ज़्यादा टमाटर हैं तो हम उसको उबाल कर और किसी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं और उसको फ्रिज में रख सकते हैं, या हम उसकी प्यूरे बनाकर भी फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। यहाँ हमें उसी चीज़ को ध्यान रखना होगा कि जब हमें उसे यूज़ करना है तो हम कुछ देर पहले उसका जो अमाउंट हमें यूज़ करना है उसे फ्रिज से बाहर निकालें, नॉर्मल टेम्परेचर पर आने दें और तब उसको अपनी रेसिपी में या अपने डिश में ऐड करें। आज की वीडियो में हमने बात की कि हमें टमाटर को कैसे स्टोर करना है। अगर आप भी इस कन्फ्यूजन में थे तो आपको भी एक क्लियर कट डायरेक्शन मिल गई होगी। आप इसको यूज़ कीजिए और टमाटर के सारे बेनिफिट्स को उठाइए और लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। हमारी सभी वीडियोस हमारी ऐप और हमारी वेबसाइट पर भी अवेलेबल हैं, आप इन्हें वहां जाकर भी देख सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।